Welcome to our channel Advance Learning Institute. सभी का स्वागत है अपने इस online YouTube channel Advance Learning Institute में। आप लोग को बता दें कि आज मैं जो चैप्टर बता रहा हूँ आप लोग को NARRATION का, NARRATION में मैं आपको जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आए हुए हैं आपके एग्ज़ामों में, ठीक है, जितने भी गवर्नमेंट एग्ज़ामों में क्वेश्चन आए हुए हैं केवल मैं वही क्वेश्चन उठा रहा हूँ। लगभग 30 से आपको 40 क्वेश्चन इस वीडियो में मिलेंगे और सभी एक क्लास के क्वेश्चन होंगे। क्वेश्चन मतलब क्वेश्चन की क्वालिटी मतलब गवर्नमेंट एग्जाम से लिए हुए क्वेश्चन है, ठीक है। तो चलिए बिना टाइम को वेस्ट किए इसको स्टार्ट करते हैं। इससे पहले एक चीज़ आपको और बता दूँ कि जिन लोगों ने अभी मेरा NARRATION का वीडियो नहीं देखा, ऑलरेडी मैंने दो वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं NARRATION के, तो जिन लोगों ने नहीं देखा है वो भी जाके ग्रुप डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं और वो दो वीडियो देख के इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। इसमें मैं ट्रिक बताऊंगा आपको कैसे क्वेश्चन को सॉल्व किया जाता है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चनों को, क्वेश्चन पे चलते हैं बिना टाइम को वेस्ट किए हुए। फर्स्ट क्वेश्चन है, <clears throat> दिया हुआ है कि Nelson said I was playing cricket, ठीक है। Nelson said I was playing cricket. देखिए मैं क्वेश्चन में आपको ट्रिक के अनुसार बता रहा हूँ, केवल मैं आपको क्या बता रहा हूँ, ट्रिक, ठीक है। इस ट्रिक का मैंने पूरा जिक्र जो किया है वो मैंने जो वीडियो मैंने आपको बताया कि वन और टू वीडियो मैंने आपको अपलोड किए हैं, उसमें जाके आप देख सकते हैं, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन में सबसे पहले आपको क्या मिल रहा है यहाँ पे, वॉज और प्लेइंग मिला, मतलब जो टेंस है वो क्या चल रहा है आपका, वो चल रहा है आपका पास्ट का कॉन्टिन्यूअस टेंस, ठीक है। तो अगर पास्ट कॉन्टिन्यूअस मिलेगा तो मैंने आपको ट्रिक में बताया है कि सीधे आपको हैड बीन देखना है आंसर में, क्या देखना है, हैड बीन। तो भैया हैड बीन अगर आप देखें तो इसमें हैज बीन है, हैव बीन है, वॉच तो आएगा नहीं, क्या आपका आंसर होगा, सीधे हैड बीन हो जाएगा, ठीक है। तो चुटकी बजाएंगे आप, दो चुटकी बजाएंगे, आपका आंसर आ जाएगा, बस आपको ट्रिक मालूम होनी चाहिए, ठीक है। तो ट्रिक मैं आपको बताते चल रहा हूँ, आप लोग नोट करना हो तो नोट भी कर सकते हैं कि पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस अगर आपको मिलता है वॉच वर्ब के साथ, वर्ब के साथ I N G form, तो आपको सीधे हैड बीन का यूज़ करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे तो मूव करते हैं अपन लोग। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपको, out of given option choose the one which is the correct indirect speech of the sentence. Indirect speech आपको बतानी है, ठीक है, सिंपल सा है। सबसे पहली बात आपको क्वेश्चन देखना है इसमें और उसका आंसर लगाना है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहली बात तो क्वेश्चन आपका इंट्रोगेटिव है, इंट्रोगेटिव है तो यहाँ पे आस्क लगता है, ये बिल्कुल लगा हुआ है, सभी देखिए आस्क लगा हुआ है। यहाँ पे कनेक्टर इफ लगता है, ये देखिए बिल्कुल इफ लगा हुआ है। देखिए सबसे पहली बात मैं आपको ट्रिक बता देता हूँ कि यहाँ पे डिड अगर आ गया, डिड आ गया मतलब इसे बोलते हैं हम लोग पास्ट इंडेफिनिट। क्या बोलते हैं, पास्ट इंडेफिनिट। जब कभी भी आएगा तो वो पास्ट परफेक्ट टेंस में जाएगा, ध्यान रखिएगा पास्ट परफेक्ट टेंस। अगर पास्ट कॉन्टिन्यूअस आया था जैसे पिछले क्वेश्चन में, तो वो चला गया था किसमें, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में चला गया था, ठीक है।
और अगर पास्ट इंडेफिनिट तो किसमें जाएगा, पास्ट परफेक्ट में जाएगा। और पास्ट परफेक्ट में आप लोग को पता है हैड और हैड बीन होता है, हेड सॉरी हैड होता है। तो हैड किसमें है आपका, सीधे यही आपका आंसर होगा ना, did not, did not, have not, ये सब कट गए, सीधे आपको क्या करना है, हैड वाला आंसर लगा देना है, ठीक है। तो मैं बहुत शानदार ट्रिक बता रहा हूँ, इस ट्रिक का आप अगर यूज़ करेंगे तो बहुत आसानी से आप आंसर अपना निकाल सकते हैं, ठीक है। चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। और ये बता दूं, ये सभी क्वेश्चन जो है एग्जाम से लिए हुए क्वेश्चन है देवियों सज्जनों, मैंने अपने से क्वेश्चन नहीं बनाए हैं, ये सीधे एग्जाम के क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ। क्या है, Peter said alas I have taken broken my brother watch, ठीक है। तो सबसे पहली बात ये तो आपका जो सेंटेंस है वो आपका कैसा है, सेंटेंस है, इसको एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस बोलते हैं, ठीक है। कैसे सेंटेंस बोलते हैं, एक्सक्लेमेटरी। एलास जब कभी भी आएगा तो सेंटेंस में आपको सॉरोफुली देखना है, क्योंकि एलास जो वर्ड होता है इसका मतलब होता है आ, आ, जो मतलब दुख भरा, ठीक है। अब यहाँ पे आपको सबसे पहले यहाँ पे चेक करना है I have लिखा है, अगर I have लिखा है तो ये सीधे हैड में चेंज होगा, मतलब अगर प्रेजेंट का प्रेजेंट का परफेक्ट टेंस आपको मिलता है तो वो सीधे किस में जाता है, पास्ट के परफेक्ट टेंस में जाता है। ध्यान रखिएगा प्रेजेंट का परफेक्ट किस में जाता है, पास्ट के परफेक्ट में। तो अगर आप यहाँ पे सिंपल सा देखें तो यहाँ पे हैव लिखा है, मतलब सेंटेंस में हमको हैड चाहिए, तो हैड चाहिए तो हमारे पास दो में हैड है, यहाँ भी हैड है, यहाँ भी हैड है, और यहाँ पे हैज है, हैव है, तो ये दोनों ही कट जाएगा। अब आपको क्या करना है, सबसे पहली बात कि हैड के साथ भैया वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी है तो यही हमारा आंसर होगा। यहाँ पे हैड के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगी है जो कि क्या है, गलत है, क्योंकि आप खुद ही जानते हैं कि हैड के साथ वर्ब की हमेशा थर्ड फॉर्म आती है। तो इस अकॉर्डिंग अगर आप देखें तो इस तरह से आंसर आप निकाल सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं आपको ट्रिक बता रहा हूँ, ट्रिक के अनुसार मैं आपको बता रहा हूँ कैसे आपको क्वेश्चन को क्या करना है, फाइंड आउट करना है, बहुत ही आसानी तरीके से, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। <clears throat> ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे देखिए सबसे पहले मैं ट्रिक पे चलता हूँ। यहाँ पे लिखा है did not commit. Did कब आता है भैया, तो डिड आ गया, इसका मतलब है कि सेंटेंस हमारा क्या है, सेंटेंस did है, मतलब आपका टेंस जो है वो है आपका पास्ट का इनडेफिनिट टेंस। अब ये बताइए, मैंने अभी आपको कुछ देर पहले ही बताया कि पास्ट इनडेफिनिट अगर आता है तो वो सीधे पास्ट के परफेक्ट में जाएगा, और पास्ट के परफेक्ट में पास्ट का इंडेफिनिट भी पास्ट के परफेक्ट में जाता है और प्रेजेंट का परफेक्ट भी पास्ट के परफेक्ट में जाता है, ये ध्यान रखिएगा। तो सिंपल सा है, आप अगर नोट डाउन नोट बना रहे हैं तो नोट बना सकते हैं इसकी एक बढ़िया सी, जिस तरह से मैं आपको बता रहा हूँ उस तरह से आप बनाते चलिए, ठीक है। अब यहाँ पे डिड है, मतलब ये हेड वाला हमारा ऑप्शन सही होगा, और हेड वाला हमारे पास एक ही ऑप्शन है जो कि ये है, the man told the जज that he had not. अब यहाँ पे कोई मतलब नहीं है कि आपसे अगर इंग्लिश आ रही है अच्छे से कि नहीं आ रही है, बस आपको ट्रिक पता होनी चाहिए, आप सीधे सीधे इसका आंसर निकाल सकते हैं, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए अगर आप कहें तो मैं आपको एक ट्रिक जल्दी से शॉर्ट में समझा भी देता हूँ कि अगर प्रेजेंट इनडेफिनिट टेंस है तो वो चेंज होगा किसमें, पास्ट के इनडेफिनिट में, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अगर प्रेजेंट के कॉन्टीन्यूअस है तो चेंज होगा पास्ट के कॉन्टीन्यूअस में, ठीक है।
ठीक, प्रेजेंट का परफेक्ट है तो वो किसमें चेंज होगा भैया, वो हो जाएगा आपका पास्ट के परफेक्ट में, ठीक है। अगर प्रेजेंट का परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस है तो वो आपका चला जाएगा पास्ट के परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में। अगर प्रेजेंट का इंडेफ सॉरी पास्ट का, ध्यान दीजिएगा, अगर पास्ट का इंडेफिनिट है तो वो चेंज होगा किसमें, आपके पास्ट के परफेक्ट में। और अगर पास्ट का कॉन्टिन्यूअस है तो वो चेंज होगा किसमें, पास्ट के परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में, ठीक है। तो इस तरह से अगर आपको ट्रिक याद रखनी है तो ट्रिक आप लिख भी सकते हैं, कहीं पे लिख लीजिए तो आसानी से आपको आंसर आपका मिल जाएगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। Our teacher said we have finish. देखिए ध्यान दीजिए, हमें कुछ ज़्यादा करना नहीं है, हमें सिंपल सा क्या करना है, ट्रिक अपनी ध्यान रखनी है, उसके अकॉर्डिंग हम अपना आंसर निकाल लेंगे। अगर आप ध्यान दे रहे हो तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है हैव है, हैव है मतलब ये किसमें है आपका प्रेजेंट का इंडेफिनिट है, और प्रेजेंट का इंडेफिनिट है सीधे आपका किसमें जाएगा, ये पास्ट के पर, सॉरी प्रेजेंट का इंडेफिनिट बोल रहा हूँ मैं, प्रेजेंट का परफेक्ट है तो ये सीधे किसमें जाएगा, पास्ट के परफेक्ट में जाएगा। अगर पास्ट का परफेक्ट में जाएगा तो सीधे हैड वाला आंसर होगा, और हैड वाला आंसर देखिए ये लिखा हुआ है, ठीक है। तो सिंपल सा बहुत चुटकी बजाते हुए आपका आंसर आ जाएगा अगर आप मेरी ट्रिक बस ध्यान रखेंगे, जितनी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ वो ट्रिक अगर आप ध्यान रखेंगे बस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे अगेन देखिए वही चीज़ है कि यहाँ पे देखिए हैवेंट आ गया। हैवेंट मतलब ये आपका प्रेजेंट का क्या है, परफेक्ट है, तो इसे पास्ट के परफेक्ट में ले जाने के लिए आपको हैड ध्यान देना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन पे थोड़ा सा देखिए घुमा दिया है, हैड के लिए तीन ऑप्शन दिए हैं इसने, ठीक है। तो आप ये तीन में से आपको पूरी चीज़ें चूज करनी पड़ेगी, कहाँ पे क्वेश्चन गलत हो सकता है, कहाँ पे आपका सही होगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे लिखा है what I intend to take to exam, ठीक है, ये भी ठीक है। तो अगर यहाँ पे अगर आप देखें इस अकॉर्डिंग तो आंसर आपको सही बताना पड़ेगा। हम्म, देखिए चलती है, मिलाते चलते हैं। तो रहमान सेट लिखा है, तो रहमान सेट अगर लिखा है ये तो ऑप्शन आपका गलत है। रहमान सेट डेट यहाँ सही है, रहमान सेट डेट यहाँ सही है, रहमान सेट सेट यहाँ पे ठीक है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको चेक करना है, हेडेंट यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी है। <clears throat> नीचे यहाँ पे थर्ड फॉर्म है, थर्ड फॉर्म है, तीनों में है, ठीक है। Any exam, any exam, any exam, ठीक है। यहाँ पे this that that, यहाँ पे बात बन रही है। देखिए यहाँ पे लिखा है this year, तो this year जो होगा वो दैट में चेंज होगा, मतलब यहाँ पे ये ऑप्शन दोनों ही कट गए, ठीक है। अब नीचे वाले ये दोनों ऑप्शन में से आंसर आपका बचेगा, ठीक है। दिस जो होता है वो चेंज होकर दैट हो जाता है, ये आप लोग को पता भी होगा, ठीक है। अब यहाँ पे चलते हैं, आगे चलते हैं। लिखा है बट इंटेंड्स और यहाँ पे लिखा है बट इंटेंडेड, बस यहीं पे क्वेश्चन पकड़ा जाएगा। इंटेंड लिखा है मतलब ये आपका प्रेजेंट की बात शो कर रहा है यहाँ पे, तो इंटेंडेड होगा, ये बिल्कुल सही है। और ये आपका इंटेंट्स जो लिखा है वो बिल्कुल गलत है, तो सही ऑप्शन आपका होगा option number four, four is the right answer, ठीक है। तो बहुत आसानी से अपन आंसर पकड़ सकते हैं, बस आपको अपनी ट्रिक याद रखनी है। अब जैसे ये क्वेश्चन जो था भी पिछला वाला, इसमें आपने देखा कि क्वेश्चन को थोड़ा सा ज़्यादा घुमाया हुआ है, तो जब घुमा देगा तो हम लोग को इस तरह से क्वेश्चन को क्या करना है, पकड़ना है, ठीक है।
आगे चलते हैं, लिखा है they said we dash have lived here for a long time, ठीक है, सिंपल सा है। यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, हैव, ठीक है। अगर हैव लिखा है तो मैंने आपको बताया प्रेजेंट का ये कौन सा है, प्रेजेंट का परफेक्ट है, तो ये सीधे पास्ट के परफेक्ट में जाएगा, और पास्ट का परफेक्ट आपको पता है अच्छे से कि हैड लिव्ड होता है, तो बहुत चुटकी बजाते हुए आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो आपको बहुत परेशान होने की जरूरत नहीं है इस तरह के क्वेश्चन में, ठीक है। आगे चलते हैं, लिखा है the principal told the children wait her wait here till I return, ठीक है, सिंपल सा है। इसमें आप लोग को सबसे पहले क्या करना चाहिए, द प्रिंसिपल टोल्ड, यहाँ पे लिखा है वेट हेयर, ठीक है। चलिए तो इस क्वेश्चन को बहुत ध्यान सॉल्व करना पड़ेगा। यहाँ पे लिखा है wait here, wait there, wait here, wait there. तो सबसे पहली बात आप ये जान लीजिए कि जो हेयर होता है वो देयर में चेंज होता है, और यहाँ पे इन्होंने हेयर को देयर में चेंज नहीं किया ना यहाँ पे किया, मतलब ये दोनों ही ऑप्शन गलत हो गए। अब बचा कौन सा आपका ऑप्शन, ऑप्शन नंबर थ्री सही बचा, ऑप्शन नंबर फोर सही बचा, ठीक है। अब यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, टिल I returns लिखा है, ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि आपको ये पता है कि I return जो है ये रिटर्न वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। फर्स्ट फॉर्म है मतलब यहाँ पे जो आपका सेंटेंस चल रहा है वो चल रहा है प्रेजेंट के इंडेफिनिट में, तो वो सीधे चेंज होगा पास्ट के इंडेफिनिट में, और पास्ट के इंडेफिनिट में भी टू फॉर्म का यूज होता है जो कि आपके ऑप्शन नंबर फोर में है, और यही आपका आंसर सही होगा। देखिए ही रिटर्न लिखा हुआ है तो मतलब आपका ऑप्शन जो है सही कौन सा होगा, फोर नंबर आंसर आपका बिल्कुल सही होगा, ठीक है। तो बहुत आसानी से आप आंसर निकाल सकते हैं देवियों सज्जनों, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा है the teacher said the student if you do your best you will surely pass, ठीक है। सिंपल सा है, यहाँ पे आपको क्या करना चाहिए, यहाँ पे आपका सेंटेंस जो है वो इफ से चल रहा है, ठीक है। If do लिखा है, देखिए ध्यान दीजिएगा, if do, do मतलब होता है प्रेजेंट का इंडेफिनिट, मतलब ये पास्ट के इंडेफिनिट में चेंज होगा, और पास्ट का इंडेफिनिट अगर चेंज होगा तो हमें सेंटेंस में पकड़ना है कि क्या आना चाहिए। या तो आपका देखिए ये आ सकता है ऑप्शन, do यहाँ भी था, डू यहाँ भी है, तो ये नहीं होना चाहिए आंसर, ठीक है। तो यहाँ भी डिड है, यहाँ भी डिड है, तो ये दोनों ऑप्शन मुझे लगता है कि सही हो सकते हैं। फिर आगे चलते हैं, if you do your best, अच्छा नहीं एक चीज़ और है यहाँ पे, if you do, if you do your best you will surely pass. यहाँ पे बिल की बात हो रही है, बिल जो चेंज होगा वो वुड में चेंज होगा, ठीक है। और बिल अगर वुड में चेंज होगा तो वुड यहाँ पे आया है, ठीक है, वुड यहाँ पे भी आया है, ठीक है। मतलब क्वेश्चन ने बहुत अच्छे से घुमाया हुआ है, इसको थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है, जल्दीबाजी इस क्वेश्चन पे नहीं हो सकती, ठीक है।
और यहाँ पे जो बात हो रही है डू की, डू मतलब होता है करना, और करना की ये फर्स्ट फॉर्म है, मतलब जाएगा वो डिड में, तो did in दोनों में ही है, तो इन दोनों में ऑप्शन में सही होगा। लेकिन यहाँ पे बिल है, बिल का बिल वो बिल्कुल गलत है, बिल का होता है क्या, वुड, और सही ऑप्शन आपका होगा four number. Four number is the right answer. ठीक है, तो इस तरह से आपको आंसर निकालना है, बड़े सोच समझ के निकालना है, बहुत जल्दीबाजी नहीं करनी है, नहीं तो आपका सब गलत हो जाएगा और आपका एक नंबर चला जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। <clears throat> लिखा है David never said do you like to play golf. ठीक है, अब यहाँ पे अगर आप ध्यान दें क्वेश्चन इंट्रोगेटिव है, तो नेवर आस्क यहाँ तक तो सभी क्वेश्चन में, नेवर आस्क तक सभी क्वेश्चन में सेम है। ठीक है, अब आते हैं अपन लोग, इफ़ भी सही है, if he, if he, if he बिल्कुल सही है। बस आप सिंपल समझ लीजिए, डू लिखा है मतलब प्रेजेंट का इंडेफिनिट है और जाएगा किसमें, पास्ट के इंडेफिनिट में, और पास्ट का इंडेफिनिट तो भैया होता है डिड. ठीक है, तो यहाँ पे आपको डिड या देखना है या भी टू फॉर्म भी अगर आपको मिलती है तो आपको उसको आंसर लगाना है। अब देखिए ये तो हैज है मतलब सीधे गलत हो गया, ये तो प्रेजेंट इंडेफिनिट ही लिख दिया, ये भी गलत हो गया। ये आपका आंसर हो सकता है क्योंकि इसमें लाइक्ड लिखा है भी टू फॉर्म और इसमें भी फर्स्ट फॉर्म मतलब ये भी गलत हो गया। तो आपको पता है कि भी वन फॉर्म जो होती है लाइक, उसको आपको भी टू फॉर्म में ले जाना है मतलब लाइक्ड, तो सही ऑप्शन कौन सा होगा आपका, third number option is the right answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अपन लोग। The king said to the prince you must go the forest and remain there till your father calls you back. ठीक है, तो सिंपल सा है, इस क्वेश्चन पे अपन लोग को क्या करना है ध्यान दीजिएगा। सबसे पहली बात यहाँ पे लिखा है देखिए, the king said to the prince you must. अब यहाँ पे मस्ट आ गया, मस्ट मतलब होता है मॉडल वर्ब, तो मॉडल वर्ब जब कभी भी आएगी तो वो बी में चेंज हो जाता है, मस्ट बी। ठीक है, लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन थोड़ा सा इतना आसान नहीं दिया हुआ है, ये थोड़ा क्वेश्चन डिफिकल्ट है, तो इस क्वेश्चन को पूरा सॉल्व करेंगे अच्छे से। You must go, ठीक है, the forest and remain there till your father calls you back. ठीक है, तो यहाँ पे आपको सबसे पहली बात यहाँ पे लिखा है टोल्ड the Prince that, ठीक है, the kings told the prince that, ठीक है, the kings told the prince that, the kings told the prince that. ठीक है, यहाँ पे क्या लिखा है, he must go to the forest and remain there till his father called him back. ठीक है, लेकिन यहाँ पे मस्ट बी करना चाहिए था इनको। चलिए, तो ये, उम, could go किया है to the forest remain there till his father calls. देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आप अगर देखें तो यहाँ पे ध्यान अगर देंगे तो क्या लिखा है, कॉल्स you, और यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, कॉल्स, मतलब ये ऑप्शन नहीं होगा, कॉल्स का कॉल्ड हो जाता है जैसे इस ऑप्शन में हुआ है, तो ये सही है अभी। यहाँ पे ये भी देखिए गलत है, कॉल हिम लिखा है तो ये भी गलत हुआ, मतलब दो ऑप्शन तो सीधे सीधे आपके गलत हो गए। अब बचे दो ही ऑप्शन, एक बचा आपका मस्ट गो वाला, एक ये, तो दोनों में डिफरेंस देख लेते हैं कि गलत इन्होंने किया कहाँ है।
यहाँ पे अगर आप देखें तो till you, till your father call you back, तो कॉल्ड हुआ है हिम बैक, ठीक है। और यहाँ पे देखिए इन्होंने will have called लगा दिया, यही इन्होंने गलत किया, मतलब सही ऑप्शन कौन सा होगा आपका, first number the king told. मतलब बहुत ही पेशेंस के साथ आपको आंसर निकालना पड़ेगा, कभी-कभी डिफिकल्ट क्वेश्चन भी आ जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं देवियों सज्जनों। क्वेश्चन आपका लिखा है the priest said to the man all your faults will be pardoned if you confess them, ठीक है। तो चलिए सिंपल सा है, सबसे पहली बात यहाँ तक तो क्वेश्चन आपका पूरा एक ही जैसा है, ठीक है, his faults यहाँ तक भी पूरा वही है। अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, will we लिखा है, will we लिखा है, ये थोड़ा सा क्वेश्चन आपको घुमा सकता है, लेकिन बिल का आपको सीधे बुड करना चाहिए जो यहाँ पे हुआ है, यहाँ पे हुआ है, ठीक है, और वुड बी हो गया है, ठीक है, लेकिन इन दोनों में नहीं है, मतलब इन दोनों को ऑप्शन को आप सीधे कट कर सकते हैं बिल्कुल। और अब यहाँ पे आपको चूज कर लेना चाहिए would be pardoned if he confess them, ये तो क्वेश्चन एकदम सेम हो गया, और अगर दोनों ऑप्शन सेम हैं मतलब आपका दोनों ही आंसर सही हैं, ठीक है। मतलब अगर आप देखें क्वेश्चन नंबर थर्ड में और फोर्थ में सेम एक ही तरह की चीज़ें लिखी हुई हैं, और मतलब आपका ये दोनों ही ऑप्शन फिर क्या होगा, बिल्कुल सही होगा, ठीक है, बिल्कुल। चलते हैं आगे क्वेश्चन की तरफ, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। क्वेश्चन लिखा है he said to me your answer correctly, your answered correct. ध्यान दीजिएगा यहाँ पे आंसर्ड मतलब we to form लिखा है, और we to form होता है पास्ट के इंडेफिनिट में, और we to form अगर पास्ट इंडेफिनिट तो पास्ट परफेक्ट टेंस में चेंज होगा। मतलब आपको हेड का आंसर चाहिए और हेड का आंसर केवल एक ही है, तो चुटकी बजाइए और आंसर पाइए। इस तरह से ट्रिक मैंने आपको पूरी कहाँ बता रखी है, जो मैंने बताया NARRATION की जो दो वीडियो मैंने पढ़ाए हैं, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी आपको मिल जाएगा, तो वहाँ से भी आप देख जाके देख सकते हैं वीडियो को, और इस तरह से आप इन क्वेश्चनों को सॉल्व कर सकते हैं। और अगर आप मेरी व्हाट्सअप का ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये एक व्हाट्सअप ग्रुप चलता है इस नंबर पर, आप ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं। बस अपना नाम लिखना है आपको और कहाँ से हैं आप वो लिखना है, प्लेस का नाम लिखना है। प्लेस का नाम इसलिए कि मुझे पता चले कि आप लोग हैं कहाँ कहाँ के, ठीक है। और आजकल आपको पता है कि जो वीडियो हैं अपने चैनल के वो लगभग 10 से 12 देशों में देखे जाते हैं, देखे जा रहे हैं। उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद है आप लोगों के कि आप लोगों ने मतलब एक इतने छोटे से टीचर को इतने दूर दूर तक पहुंचा दिया। मतलब मैं अभी देख रहा था यूनाइटेड किंगडम, यूएसए और घना, इंडोनेशिया, इस जैसे देश हैं, पाकिस्तान, बांग्लादेश, भारत तो है ही, मतलब कई सारे देशों में मतलब ये वीडियो क्या हो रहे हैं, देखे जा रहे हैं, ठीक है। तो ये आप लोग की बदौलत ही है। इसी तरह अपना प्यार बनाए रखिए जिससे और चैनल ग्रो करता रहे।
चलते हैं आगे और अभी और क्वेश्चन वो करते हैं, ठीक है। तो लिखा है Maria said to Sam do you like mangoes. तो यहाँ पे देखिए डू लिखा है, डू मतलब होता है प्रेजेंट का भैया इंडेफिनिट, ये जाएगा सीधे पास्ट के इंडेफिनिट में, और पास्ट का अगर इंडेफिनिट जाएगा तो ये डू का डिड हो जाना चाहिए पहली बात तो, ठीक है। या फिर डिड नहीं होता क्योंकि आप जानते हैं पास्ट का जो इंडेफिनिट है उसका जो सिंपल सेंटेंस या अफर्मेटिव सेंटेंस होता है उसमें भी टू फॉर्म होती है, मतलब भी टू फॉर्म वाला भी आंसर आपको मिलेगा तो वो भी सही होगा। और बिल्कुल यहाँ पे देखिए लिखा है भी टू फॉर्म, यहाँ भी बी टू फॉर्म लिखा है, मतलब ये दो ऑप्शन तो बिल्कुल नहीं होंगे, तो सीधे आप पहले ऑप्शन कट कर लीजिए, ठीक है। <clears throat> हम मिला लीजिए, यहाँ भैया देखिए यहाँ पे हैज़ लिखा है तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा, आपका सही आंसर कौन सा होगा, फर्स्ट वाला, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। लिखा है John said to David how often you do you go to the teacher, ठीक है। तो सिंपल सा है, सबसे पहली बात अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ तक ऑप्शन बिल्कुल सभी के सही हैं, एक ही तरह के हैं। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, क्वेश्चन में चूज करना है। सबसे पहले आप क्या चूज करेंगे, देखिए यहाँ पे लिखा है डू, मतलब हमारा आंसर डिड का होगा या फिर आपका भी टू फॉर्म का होगा, ठीक है। मतलब पास्ट प्रेजेंट इंडेफिनिट है तो हमारा आंसर होगा पास्ट इंडेफिनिट का, ठीक है। और पास्ट इंडेफिनिट का अगर होगा तो ये तो ऑप्शन आपका बिल्कुल नहीं होगा और आपका ये ऑप्शन भी नहीं होगा। इसमें देखिए भी टू फॉर्म है और यहाँ पे किसकी बात हो रही है, डिड की बात हो रही है। तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा, कभी भी जीवन में गांठ बांध लीजिए कि do, did और डज के साथ वर्ब की सेकंड फॉर्म कभी नहीं लगती। जैसे इस क्वेश्चन में लगा है did he went, तो ये भी गलत हो गया। सही ऑप्शन आपका कौन सा होगा, भी टू फॉर्म वाला, मतलब he went to the teacher is the right answer, third number option is the right answer, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। देवियों सज्जनों, मैं आपको बता दूं कि ये क्वेश्चन मैंने कहीं भी कोई भी अपने से नहीं बनाए हैं, सभी ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर एग्जाम के मैंने एसआई के क्वेश्चन उठाए हुए हैं कि एसआई में जो आपकी तीस नंबर की इंग्लिश आती है वहां से मैंने ये क्वेश्चन उठाए हुए हैं और वहीं से मैं आपको इन क्वेश्चनों को क्वेश्चनों के बारे में बता रहा हूँ, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। Meera said to me I have bought this flat for for my mother, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए लिखा है हैव, मतलब ये आपका क्या है, प्रेजेंट का परफेक्ट टेंस है। और प्रेजेंट का परफेक्ट टेंस किसमें चेंज होता है, वो होता है भैया पास्ट के परफेक्ट में, और पास्ट का परफेक्ट होता है हैड। और हैड अगर आप देखें तो एक ही ऑप्शन मिलेगा, ये और सभी ऑप्शन आपके कट गए, मतलब ये आपका चुटकी बजाय और आपका आंसर आ गया, ठीक है। तो मतलब ट्रिक पकड़िए देवियों सज्जनों, अगर आप मुझसे पढ़ रहे हैं तो ट्रिक पकड़ के आपका आंसर अपना निकालना है। और इस तरह से मैं आपको बताऊं कि आप बहुत जल्दी बहुत आसानी से क्वेश्चन को कर सकते हैं, ठीक है।
लिखा है Sonam said to me did you watch the cricket playing cricket playing sorry the cricket match on television last night ठीक है, सिंपल सा है। अगर यहाँ पे अगर आप देखें तो डिड लिखा है, डिड लिखा है मतलब ये आपका पास्ट का इंडेफिनिट है, तो जाएगा पास्ट के परफेक्ट में, और पास्ट का परफेक्ट होता है हैड, हैड, मतलब ये दो ऑप्शन तो आपके सीधे कट गए। अब आपको सही आंसर चूज करना है, तो Sonam asked me if I had watched, ठीक है, द क्रिकेट मैच, ठीक है, ऑन द टेलीविजन. बस लास्ट नाइट को, यहाँ पे लास्ट नाइट है तो लास्ट नाइट का लास्ट नाइट बिल्कुल नहीं होता, द प्रीवियस नाइट होता है, ये ध्यान रखिएगा। कभी भी अगर आपको लास्ट नाइट मिल जाता है तो आपको क्या करना है, उसको द प्रीवियस नाइट कर देना है और वही आपका सही आंसर होगा। और इसने यहाँ पे क्या किया है, चेंजेस नहीं किया, जो कि बिल्कुल गलत हो गया, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। देवियों सज्जनों, लिखा है Mona said to Anna Seena will leave for her native place tomorrow, ठीक है, बहुत बढ़िया है। तो इसको तो मैं एक झटके में बता सकता हूँ आपको आंसर सही कौन सा है, फोर्थ नंबर, लेकिन फिर भी अपन पूरा आ, काम करेंगे। यहाँ पे लिखा है विल, तो विल का होता है भैया वुड, तो ये दोनों में वुड है और ये दोनों ऑप्शन सीधे आपके कट हो गए, ध्यान रखिएगा ये दोनों ऑप्शन कट हो गए। अब यहाँ पे ध्यान रखकर अगर आप दे रहे हैं लास्ट में लिखा है क्वेश्चन टुमारो, तो टुमारो का हो जाता है द नेक्स्ट डे, जो कि केवल क्वेश्चन नंबर फोर में लिखा हुआ है, ऑप्शन नंबर फोर में लिखा है, और इसको आप चुटकी बजाइए और आंसर अपना पाइए। अब आप बोलेंगे सर आप कैसे जान गए, तो भैया मैंने इस चीज़ को आप लोग को जो वीडियो हैं जो मैंने आपको बनाए हुए हैं एक दो वीडियो, उनमें मैंने ये बताए हैं पूरी ट्रिकें कि टुमारो मिलता है तो द नेक्स्ट डे कर देना है, अगर आपको इस तरह की चीज़ें मिलती हैं तो किस तरह से सॉल्व करना है, ये मैंने आपको बताया हुआ है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं अपन लोग। देवियों सज्जनों, लिखा है he said to he said he said be quiet and listen to my words. अब ये क्वेश्चन देखिए थोड़ा सा फंसाने वाला है, थोड़ा सा अच्छा है, तो इसको अपन लोग ध्यान से सॉल्व करेंगे। <clears throat> यहाँ पे लिखा है ही अर्ज्ड देम, देखिए यहाँ तक बिल्कुल टू तक बिल्कुल सही आया क्वेश्चन, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, चारों क्वेश्चन यहाँ तक बिल्कुल सही है भैया। अब आप यहाँ पे आगे क्या करना है, इनको आगे चेक करना है कि यहाँ पे लिखा था भैया देखिए we quite, तो यहाँ पे टू वी क्वाइट ठीक है, टू कीप क्वाइट ठीक है, टू वी क्वाइट ठीक है, टू रिमेन क्वाइट, हालांकि ये होगा नहीं लेकिन ठीक है। अभी एंड लेके चलिए, एंड एंड एंड, ठीक है। फिर क्या लिखा है, लिसन टू माई वर्ड्स. अब यहाँ से खेल स्टार्ट होगा। लिसन लिखा है तो यहाँ पे लिख दिया भैया be listening to my word, बिल्कुल नहीं, keep listening to his word. हाँ ये थोड़ा सा देखिएगा, अगर यहाँ पे माई है ना तो ये आपके किसके अकॉर्डिंग चलता है, माई आई, आई मतलब सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, ही के अकॉर्डिंग, तो ही के अकॉर्डिंग आपका जो हिज हो सकता है, तो हिज यहाँ भी है, हिज यहाँ भी है, यहाँ तो इन्होंने क्या किया है, लिसन टू हिज वर्ड, ठीक है, वी लिसनिंग ये गलत किया है इन्होंने, ठीक है, तो लिसनिंग यहाँ भी है, कीप लिसनिंग यहाँ भी है, तो इसमें आपको ऑप्शन थोड़ा साफ करते हैं फिर देखते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे थोड़ा साफ किया है। अब देखिए यहाँ पे जो चीज़ समझ में आ रही है लगभग सभी क्वेश्चन में एक ही जैसी चीज़ें हैं। यहाँ पे जो बी लिसनिंग कर रहा है, ये लिसनिंग कर रहा है, लिसनिंग कर रहा है, तो ये लिसनिंग कैसे हो गया, मतलब I N G इन्होंने कैसे लगा दिया, किस बेस पे लगा दिया, तो यही चीज़ इनकी गलत है। जो है बात सही होगा ऑप्शन नंबर आपका वन पे। मतलब देखिए पूरे क्वेश्चन में एक एक चीज़ सही है, बस ये यहाँ पे यही गलत कर रहा था, यहाँ पे लिसनिंग कर रहा था, यहाँ पे लिसनिंग, यहाँ पे लिसनिंग, जो कि पूरा गलत है और वो नहीं होना चाहिए था, इसलिए आपका आंसर कौन सा होगा, फर्स्ट वाला होगा। ठीक है, लिखा है question, he inquired whether his name was not armed. देखिए क्वेश्चन यहाँ पे थोड़ा सा उल्टा कर दिया है, इस बार जो सेंटेंस आपका दे दिया है वो पैसिव सॉरी इनडायरेक्ट स्पीच में दे दिया है और आपको डायरेक्ट स्पीच करना है। ये क्वेश्चन जो है वो आपका इनडायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच में से डायरेक्ट स्पीच में आपको आंसर बताना है। ठीक है, तो सिंपल सा जो जो चीज़ें मैंने आपको रूल बताया है उसका उल्टा कर देना है यहाँ पे। ठीक है, अगर उल्टा करेंगे तो सबसे पहले देखिए यहाँ तक तो सभी क्वेश्चन एकदम सही हैं। अब यहाँ पे आपने इज़ लगाया है, इज़ लगा है, इज़ लगा है, इज़ लगाया है, बिल्कुल ठीक है। अब यहाँ पे भैया दैट क्यों लगा दिया, दैट थोड़ी लगेगा अगर इज़ लग गया तो, तो ये तो गलत हो गया। Is not your name Ahmad, यहाँ पे आपका है it is it your name Ahmad, ठीक है। यहाँ पे है is it, यहाँ पे क्यों आ रहा है भैया, अगर योर लगा हुआ है तो is your name, what is your name, ठीक है, इस तरह से बनता है। तो is your name Ahmad, ये ठीक है। तो यहाँ पे it not, not, हाँ चलिए एक चीज़, हाँ बिल्कुल यहाँ पे देखिए, अगर यहाँ पे देखें तो his name was not Ahmad, तो यहाँ पे भैया सेंटेंस में नॉट लगा है, अगर नॉट लगा है तो एक ही ऑप्शन सही मिल रहा है हमको, वो मिल रहा है is not your name Ahmad, मतलब सही ऑप्शन आपका थर्ड नंबर होगा। बहुत ही आसानी से आप आंसर को क्या कर सकते हैं, खोज सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं देवी सज्जनों, क्वेश्चन नेक्स्ट पे चलते हैं। क्वेश्चन नेट क्या, नेक्स्ट क्या है, I said I am not a happy. अब यहाँ पे भी देखिए क्वेश्चन जो है आपका वो इनडायरेक्ट स्पीच में है। इनडायरेक्ट स्पीच में इसको, इसको डायरेक्ट स्पीच में लाना है आपको, और डायरेक्ट स्पीच में लाएंगे तो सबसे पहली बात यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, एम लिखा है। नहीं नहीं, ये तो आपका डायरेक्ट स्पीच में ही है, ठीक है, डायरेक्ट स्पीच है और इसको इनडायरेक्ट स्पीच में ही आपको करना है। ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहली बात तो आपको यहाँ पे लिखा है एम, मतलब ये आपका है जो सिंपल प्रेजेंट है। अगर is M R के साथ वर्ब के साथ I N G नहीं आया है, इसका मतलब सेंटेंस जो है वो सिंपल प्रेजेंट का है, और सिंपल प्रेजेंट का है तो सिंपल पास्ट में जाएगा, सिंपल सी बात है। और सिंपल सब सिंपल पास्ट में होता है वॉज, तो ये दोनों ऑप्शन होंगे, ये दोनों ऑप्शन कट हो जाएंगे।
ठीक है, अब इन ऑप्शन में आपको चेक कर लेना है कि कौन सा ऑप्शन आपका सही होगा। तो सबसे पहले I said that, I said that it was not, it was not in a happy mood that day, और यहाँ पे लिखा है भैया टुडे। तो जब भैया टुडे है तो टुडे का क्या चेंज होता है, that day होता है, मतलब ऑप्शन नंबर आपका कौन सा सही होगा, थर्ड नंबर होगा। ये ध्यान रखिएगा, ये चीज़ें मैंने आपको सब वीडियो में बताई हुई हैं, प्रीवियस जो वीडियो मैंने आपको पढ़ाए हैं। ठीक है, चलिए आगे क्वेश्चन पे चलते हैं देवी सज्जनों, बिना किसी टाइम को वेस्ट किए हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे लिखा है Jack said I bought this pearl for my mother. ठीक है, तो ध्यान रखिएगा यहाँ पे वॉट मतलब we to form आया है, और we to form आएगा तो किसमें हमें ले जाना है भैया, मतलब ये पास्ट इंडेफिनिट की बात है तो जाएँगे पास्ट परफेक्ट मतलब हेड में, और हेड में अगर जाएँगे तो भैया एक ही ऑप्शन मिल रहा है हमको जो वो लिखा हुआ है Jack said that had bought that pearl dash dash dash. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। Please give me something to eat, I am hungry. वाह, the told women said to the boys. ठीक है, तो सिंपल सा है, इस क्वेश्चन को बहुत ही आ, साधारण तरीके से सॉल्व करना पड़ेगा। सबसे पहली बात तो आपकी जो रिपोर्टिंग स्पीच है वो कहाँ है, ये लिखी है I am hungry, please give me something to eat, I am hungry. ठीक है, दैट ये है रिपोर्टिंग स्पीच ये, और ये है आपकी रिपोर्टेड स्पीच। ठीक है, तो यहाँ से क्वेश्चन उठाएँगे हम, the old man said to. ठीक है, तो यहाँ पे the old woman requested to the boys, ठीक है, to give her something to eat and said that she hungry. अब देखिए यहाँ पे सीधे टेंस मिला लीजिए, टेंस अगर आप मिलाएँ तो I am hungry है ना, तो ये I was हो जाएगा। अगर I was हो जाएगा तो सीधे आपको जाना है वॉज देखना है कहाँ पे है, तो आई देखिए सी इज लिखा है, सी इज लिखा है, सी इज लिखा है, देखिए एक ही ऑप्शन है, बहुत चुटकी बजाते हुए, जैसे मैंने आपको बताया ना ट्रिक बस पकड़ लीजिए तो आपका आंसर बहुत आसान है। Is M R है मतलब सिंपल, आ, आ, सिंपल आपका प्रेजेंट टेंस है, और सिंपल प्रेजेंट टेंस जाएगा सिंपल पास्ट टेंस में, और सिंपल पास्ट टेंस क्या होता है भैया, is M R का वॉज वर होता है। एकदम आंसर आपका खट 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 करके निकल आएगा आपका आंसर। ठीक है, चलिए लिखा है he said I can speak your language. ठीक है, इस देखिए यहाँ पे कैन लिखा है तो कैन भैया कुड में चेंज होता है, और कुड में चेंज होता है तो लीजिए आंसर आ गया आपका। एक मिनट लगेगा, एक मिनट आप लोग को, मतलब आप लैंग्वेज अगर सही तरीके से समझ जाए बस ट्रिक ना, तो आपका एक मिनट लगेगा आंसर में, ज़्यादा समय आपका नहीं लगेगा। ठीक है, the principal said it gives me great pleasure to be here this evening. ठीक है, तो सबसे पहली बात तो हमें क्या करना चाहिए, it gives लिखा है, गिव्स मतलब होता है आपका, गिव्स मतलब प्रेजेंट का इनडेफिनिट टेंस है भैया, तो ये पास्ट के इनडेफिनिट में जाएंगे मतलब गिव का गेव होना चाहिए आंसर में। तो गेव अगर आपका है तो कहाँ है गेव, देखिए गेव यहाँ पे है, गिव्स है गलत, गिव्स है गलत, गेव है यहाँ पे, मतलब दो ऑप्शन तो आपके सीधे कट गए। अब दो ऑप्शन बचे हैं, इसमें आपको आंसर अपना खोजना है। तो अगर आप यहाँ पे देख रहे हो तो यहाँ पे क्या लिखा है, हेयर, तो हेयर का भैया होता है देयर, मैंने आपको पीछे ये भी बताया है, तो ये भी आपका गलत हो गया। सही आंसर कौन सा हुआ, the prince, the prince said that it gave him great pleasure to be there that evening. मतलब बहुत आसानी से आंसर आप निकाल सकते हैं देवियों सज्जनों, ठीक है। तो बहुत ही आसानी से मैं आपको बता रहा हूँ इस तरह के आंसर। अच्छा, मैं एक मन में ये सोच रहा हूँ कि इस समय चल रहा है क्या, देखिए लॉकडाउन चल रहा है, ठीक है, लॉकडाउन चल रहा है मतलब मेरे पास भी टाइम थोड़ा सा है, ठीक है। अगर टाइम है तो मैं सोच रहा हूँ कि इवनिंग में एट पी एम और आपकी एक ऑनलाइन क्लास रख लिया करूं, ठीक है। ऑनलाइन क्लास मतलब एक घंटे की क्लास रहा करेगी आठ सौ नौ, और मैं आपको पर डे उसमें कुछ ना कुछ अच्छी चीज़ें इंग्लिश ग्रामर की बताऊंगा जो आपके, अ, एग्ज़ाम के लिए बहुत हेल्पफुल होगी, ठीक है। तो ये मैं प्लान कर रहा हूँ आज या कल से ही आ, मैं आ, इसे स्टार्ट करूँगा। इसके लिए अगर आप लोग सहमत हों तो मुझे आप लोग कमेंट में करके बताएं, तो मैं आपको फिर एक बढ़िया online class per day Sunday को छोड़ करके मैं रखा करूँगा, लगभग छः दिन क्लास आपकी रहा करेगी, ठीक है। <clears throat> क्वेश्चन यहाँ पे देखिए लिखा है do not wish to see any of you go away. देखिए डू लिखा है मतलब ये प्रेजेंट इंडेफिनिट है, तो ये भैया जाएगा आपका पास्ट इंडेफिनिट मतलब डिड में, और डिड में अगर जाएगा तो भैया ये ऑप्शन तो आपका बिल्कुल नहीं होगा, ये आपका हो सकता है, ये आपका हो सकता है, ये आपका हो सकता है, ठीक है। मतलब तीन ऑप्शन में अभी कड़ी टक्कर चल रही है, तो आप इसमें देखते हैं कौन सा हो सकता है। तो सबसे पहले यहाँ तक आपका ये सेम है, यहाँ तक, यहाँ तक, यहाँ तक, ठीक है, any of, any of, any of. अब यहाँ पे देम और यू में आपको सेलेक्ट करना चाहिए। तो सबसे पहली बात यहाँ पे क्या लिखा है, एनी ऑफ you, you है, ठीक है, तो यू जो है एनी ऑफ you, तो यहाँ पे एनी ऑफ देम हो सकता है, ठीक है। फिर आपने यहाँ पे लिखा है एंड, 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 ठीक है, ये भी अच्छी बात है। ऑर्डर्ड यहाँ पे लिखा है क्या, गो अवे ना, तो I do not wish to see any of you, any of you मतलब आप लोगों में से, मतलब यहाँ पे देम बिल्कुल सही हो सकता है। फिर आपका बच्चा ऑर्डर, ऑर्डर, यहाँ पे them, them, to go, to go, to go away, ठीक है, मतलब कहना चाहिए कि यहाँ पे क्वेश्चन आपका थोड़ा सा, हाँ एक चीज़ इसमें इन्होंने सही की है जिससे मैं आपका ऑप्शन पकड़ सकता हूँ। ऑप्शन अगर मैं पकड़ सकता हूँ वो यहाँ पे देखिए, अगर आपने देखा हो तो ऑर्डर्ड लिखा है, यहाँ भी ऑर्डर्ड लिखा है और यहाँ पे लिखा है ऑर्डर्स, इस क्वेश्चन में ऑर्डर्स लिखा है, मतलब ये दोनों आपके ऑप्शन कट गए। अब ये दोनों बचे, तो इसमें आपका सही ऑप्शन कौन सा होगा, देम वाला, देम ऑर्डर्ड देम, ठीक है। तो ये आपका ऑप्शन क्या होगा, सही होगा, बिल्कुल सही है ऑप्शन आपका, ऑप्शन नंबर थर्ड बिल्कुल सही ऑप्शन है, ठीक है। तो बहुत ही सोच समझ के आपको आंसर लगाना है। जब कोई क्वेश्चन ऐसा भी आ जाएगा जो आपको फंसाएगा तो उसमें आपको निकल के बाहर आने के लिए मैं भी मैं ट्रिक बता रहा हूँ किस तरह से सॉल्व करना है आपको, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं देवियों सज्जनों। लिखा है डिड, तो डिड मतलब हेड और हेड मतलब आंसर। ये देखिए इतना सरल क्वेश्चन, बाय गॉड आप लोग को मैं इतनी अच्छी ट्रिक बता रहा हूँ कि आप लोग बस ध्यान रखें कि ये लिखा है भैया डिड मतलब प्रेजेंट का, पास्ट का इंडेफिनिट, तो पास्ट के परफेक्ट मतलब हेड में जाएगा और हेड में केवल एक ही है ऑप्शन और आपको आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलिए इतना सरल आपने कभी NARRATION नहीं पढ़ा होगा, ठीक है। तो इस तरह से पढ़ना है अगर तो आप वीडियो जाके देख सकते हैं और अपने दोस्तों को भी दिखवाइए, ठीक है। लिखा है he said to me I was waiting for you. देखिए यहाँ पे लिखा है वॉज वेटिंग फॉर। अब यहाँ पे मैंने आपको बताया कि ये लिखा है पास्ट का कॉन्टीन्यूअस टेंस है। अगर पास्ट कॉन्टीन्यूअस है तो ये आपका जाएगा किसमें, पास्ट के परफेक्ट कॉन्टीन्यूअस टेंस में, मतलब हैड बीन आपको आंसर में चाहिए और हैड बीन देखिए एक ही ऑप्शन में है, सीधे आपका आंसर आ गया। चुटकी बजाओ आंसर पाओ, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। फिर लिखा है the boy said to the fruit seller are the are are the are all these mango sweets, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहली बात आपको करना क्या चाहिए, यहाँ पे लिखा है आर, आर लिखा है, इसका मतलब आपका क्वेश्चन में वॉज या बर देखना है, क्योंकि ये प्रेजेंट का क्वांटिटी। अच्छा देखिए यहाँ पे आर के साथ I N G नहीं लगा, मतलब ये सिंपल प्रेजेंट है। अगर सिंपल प्रेजेंट है तो सिंपल पास्ट आपका आंसर होगा, मतलब वॉज या बर का आंसर होगा। तो अगर आप यहाँ पे देखें तो यहाँ पे आर आ गया जो कि गलत है, यहाँ पे नीचे हैड बीन आ गया जो कि गलत है, मतलब इन दोनों ऑप्शन में से आपका सही आंसर होगा, ठीक है। तो जब कभी आपको दीज मिले क्वेश्चन में, क्या मिले, दीज मिले, तो आपको ऑप्शन those का लगाना है, मतलब ऑप्शन नंबर थर्ड सही है और ये आपका गलत है। जिस तरह दिस का दैट हो जाता है उस तरह दीज का दोज हो जाएगा, यही आपका आंसर होगा देवियों सज्जनों।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। Mother said oh it's a snake, don't go near it children. अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन को आपको पकड़ना है। सबसे पहले बात इस, यहाँ पे डिस्कस that, यहाँ तक सेम है। यहाँ पे भैया it is लगा रहे हैं ये। अब यहाँ पे it is तो खुद ही लगा था, मतलब it was होना चाहिए, तो it was होना चाहिए। इन्होंने it were लगाया है तो ये गलत, it is लगाया ये गलत, it was ये सही है। यहाँ पे दोनों क्वेश्चन ये भी सही है, ये भी सही है। अब यहाँ पे अगर आप सेंटेंस में देख रहे हो तो कहीं भी I N G नहीं लगा, इन्होंने भैया बीइंग लगा दिया क्वेश्चन में, यही गलत किया इन्होंने मेरे हिसाब से। और सही आंसर होगा was a snake and told the children don't go near, ठीक है, सही ऑप्शन होगा थर्ड बिल्कुल, ठीक है। बहुत आसानी से आंसर आप निकाल सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, ठीक है। मज़ा आ रहा है पढ़ने में कि नहीं, कि आप लोग को बोर लग रहा है? इस तरह की ट्रिक आप लोग ने हालाँकि देखी नहीं होगी कभी। मैं जो ट्रिक आपको बता रहा हूँ ना, ये मेरे शिक्षक द्वारा मुझे सिखाई गई है। बहुत ही शानदार टीचर हैं, कभी आपको उनकी फ़ोटो शेयर करूँगा, देखेंगे आप लोग, बहुत सही ट्रिक बताते थे वो इसी तरह से जो मैं आपको बता रहा हूँ। The teacher said to the student why are you working so hard. अब देखिए यहाँ पे why are लिखा है और साथ में I N G है, मतलब ये है प्रेजेंट का कॉन्टिन्यूअस जाएगा पास्ट के कॉन्टिन्यूअस, मतलब वॉज के साथ I N G form चाहिए भैया। तो यहाँ पे हैज है गलत है, यहाँ पे इज है गलत है, यहाँ पे हैड है गलत है, सीधे आप आ जाइए answer. The teacher asked the student why was he working so hard. बहुत आसानी से आंसर निकालेंगे आप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन लिखा है mother said to the children I have often told you not to play play with fire, ठीक है। चलिए यहाँ पे लिखा है देखिए हैव, अगर हैव मिले मतलब प्रेजेंट का इन प्रेजेंट का परफेक्ट टेंस मिले तो जाएगा पास्ट के परफेक्ट में, मतलब आंसर होगा हैड का। और अगर आंसर हैड का होगा तो देखिए दो ही ऑप्शन में हैड है, इन्हीं दो में आपको आंसर को चूज करना है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पे mother told the children that had, यहाँ तक बिल्कुल देखिए दोनों में सही है। इन्होंने देखिए एक चीज़ यहाँ पे की है, बीन लगा दिया। तो भैया बीन क्यों लगा रहे हैं, बीन की तो रिक्वायरमेंट ही नहीं है। हैड है तो सीधे हमें, सॉरी have है तो हमें सीधे हैड चाहिए, बीन थोड़ी नहीं चाहिए। इसे परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में पहुंचा दें आप तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। तो option number third is the right answer. Question है नेक्स्ट आपका, यहाँ पे लिखा है Neeta asked Meena what did you see at the south pole. सबसे पहली बात साउथ पोल जो है यहाँ पे बात हो रही है, तो साउथ पोल का नाम क्या है, इंदिरा पॉइंट। ये आप लोग को मैं जीएस का क्वेश्चन एक बता देता हूँ एक नंबर का, ठीक है। डिड मिला आपको, डिड मिला अगर मतलब पास्ट इंडेफिनिट मिला, पास्ट परफेक्ट का आंसर होगा। पास्ट परफेक्ट मतलब हैड आंसर होगा, और हैड एक ही में है, मतलब सही ऑप्शन आपका थर्ड नंबर होगा, यही आपका आंसर होगा, ठीक है।
आगे चलते हैं, लास्ट के कुछ क्वेश्चन और बचे हुए हैं, उनको देख लेते हैं फटाफट, फिर आप लोग आगे आराम कीजिए, ठीक है। यहाँ पे लिखा है it gives, it gives मतलब प्रेजेंट की परफेक्ट, प्रेजेंट का इंडेफिनिट टेंस, गिव्स लिखा है मतलब प्रेजेंट का इंडेफिनिट जाएगा पास्ट के इंडेफिनिट में, और पास्ट के इंडेफिनिट मतलब गेव होता है, और गेव अगर अगर होगा तो ये दोनों ऑप्शन तो बिल्कुल नहीं होंगे, बचा कौन सा, फर्स्ट और फोर्थ, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखें गेव लिखा है, गेव लिखा है, हिम लिखा है, हिम लिखा है, great great pleasure pleasure, to be to be here, हाँ हेयर there में पकड़ गया आंसर भैया। यहाँ पे अगर आप देखें तो ऑप्शन में यहाँ पे लिखा है हेयर, तो हेयर का आंसर नहीं होगा, होगा हेयर का क्या होता है देयर, मतलब ऑप्शन नंबर कौन सा होगा आपका, सीधे लास्ट वाला ऑप्शन सही होगा, ठीक है। तो बहुत आसानी से आंसर निकालना है अपन लोग को, बस ट्रिक आपको ध्यान रखनी है देवियों सज्जनों, बाकी मैं आपको ट्रिक बता रहा हूँ। सबसे पहले यहाँ पे सारा सेट टू यहाँ लिखा है बॉन्ट लिखा है, मतलब ये विल का होता है, विल का वॉन्ट हो गया, तो यहाँ पे आपको वुड आंसर आना चाहिए, तो वुड का आंसर यहाँ पे आ रहा है और यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। अच्छा शुड भी हो सकता है, बिल्कुल वुड और शुड दोनों को हो सकते हैं, लेकिन आपका सी के साथ क्या लगता है, वुड ही लगता है, तो ये फिर सही है आपका, ठीक है। फिर नॉट है यहाँ पे, ठीक है, हेल्प है, हर है, टू कैरी है। देखिए दिस और दैट में अटकाया हुआ है, यहाँ पे दिस है तो ये आपका सीधे that answer हो जाएगा, ये भी आपका कट हो जाएगा। दिस का चेंज होके क्या हो जाता है, दैट हो जाता है, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे लिखा है, ध्यान दीजिएगा अगर आप लोग, तो यहाँ पे लिखा हुआ है जैकलीन सेड टू did लिखा है, डिड है मतलब हेड का ऑप्शन चाहिए, और हेड का ऑप्शन देखिए ये लिखा हुआ है, चुटकी बजाइए आंसर पाइए, ठीक है। और कुछ लास्ट क्वेश्चन और हैं, बस यही लास्ट तीन क्वेश्चन और हैं देवियों सज्जनों, ठीक है। चलिए, तो my teacher often says to me that if don't लिखा है, देखिए भैया डोंट लिखा है मतलब ये आपका प्रेजेंट का इंडेफिनिट है, जाएगा पास्ट के इंडेफिनिट में, और पास्ट के इंडेफिनिट में अगर जाएगा तो सीधे डिड हो जाएगा, और did not work hard yourself fail, तो सही ऑप्शन आपका फर्स्ट नंबर होगा। चुटकी बजाइए आंसर पाइए वाला हाल है, ठीक है। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है वर इंजॉइंग, मतलब पास्ट का कॉन्टिन्यूअस टेंस है, जाएगा पास्ट के परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में, मतलब हैड बीन आंसर में होना चाहिए, और हैड बीन केवल यहीं पे है, मतलब यही ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट, यहाँ पे लिखा है देखिए व्हाट मतलब we to form, और अगर we to form है तो ये आपका सीधे किस में जाएगा, V two form had plus verb की थर्ड फॉर्म में जाएगा, मतलब पास्ट का इंडेफिनिट है तो पास्ट के परफेक्ट में जाएगा, और पास्ट का परफेक्ट होता है हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो यहाँ पे, यहाँ पे हैड प्लस है, मतलब ये दोनों ऑप्शन कब के कट। अब देखिए यहाँ पे मैं कट क्यों कर देता हूँ पता है आप लोग को, क्योंकि ऑप्शन आपके कम हो जाते हैं, मतलब कंपटीशन दिमाग में कम चीज़ें घूमती हैं।
यहाँ पे यस्टरडे लिखा है मतलब द डे बिफोर होगा और द डे बिफोर इसमें है और यहाँ पे गलत हो जाएगा, ठीक है। यस्टरडे का यस्टरडे नहीं होता, द डे बिफोर होता है, यही आपका ऑप्शन सही होगा। और इसी के साथ अपन लोग ने ख़त्म कर लिया है आज का ये महत्वपूर्ण सेशन। उम्मीद करता हूँ आप लोग को बहुत मज़ा आया होगा। और ये जो दृश्य मैं आपको दिखा रहा हूँ NARRATION का, ये मेरे घर के पास का ही है, मैंने अभी छत से लिया है ये व्यू। बढ़िया बादल है, पेड़ है, पौधे हैं, मतलब ग्रीनरी को दिखाया है, मतलब आप भी ग्रीनरी दिखाइए। इसमें ऑक्सीजन की बहुत कमी हो रही है तो बढ़िया पेड़ पौधे लगाइए। मैंने अपने घर के बाहर लगा रखे हैं छोटे छोटे पौधे, ठीक है, और कनेल के लगा रखे हैं जिससे वो ऑक्सीजन अच्छा देते हैं और जो अशुद्धियाँ होती है उसको भी बहुत ज़्यादा ऑब्जर्व करते हैं। तो ये काम मैंने किया है, आप लोग भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक वीडियो को देखिए, अपने दोस्तों को सेंड कीजिए, और अगर आपको व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड होना है तो इस ग्रुप, इस नंबर पे मुझे मैसेज कीजिए, मैं आपको जोड़ दूंगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। बहुत बहुत शुभकामनाएं आप लोग की, जल्दी आप एक गवर्नमेंट एग्जाम में सेलेक्ट हो जाएं, ठीक है। चलिए गुड बाय।